दिल्ली की भीड बता रही है कि मोदी जी जिस तरह से आंधी के तरह आये थे उसी तरह तुफान के तरह चले जाएंगे जो लोग नारा लगाते हैं अपके बार 400 पार ऐसा लग रहा है कि पहले से ही EVM सेटिंग हो चुका है कि तरे नौजवान यहां जो हैं मोदी जी ने नोकनी दिया हाट उठाके बताइए कोई नहीं मिलेगा मोदी जी ने कोई नोकनी नहीं दी सब कुछ जो है प्राइविटाइज कर दिया किसानों से मोदी जी को मिलने का समय नहीं है मोदी जी मिलते तो प्रियंका छोपरा से मिल इस बार बिल गेच को बुला कर के इंटेव्यू देने का काम कर रहे हैं डिल्ली के एतिहासिक मैदान राम लीला मैदान में आयोजित लोग तंत्र बचाओ रैली में उपस्तित हमारे इंडिया अलाइंस के सभी हमारे नेतागन, कारिकर्तागन, पदादिकारीगन, दिल्ली, पंजाब, पिहार से आए हुए सभी हमारे अभिवावग, बुज़ूर्ग, माताएं, बहनें और नौजवान, युवास, साथी, आप सब का इस्रेयली में हम स्वागत करते हैं, आप सब लोगों का अभिनं करते हैं, ये दिल्ली की भीड बता रही है, कि मोदी जी, जिस तरह से आंधी के तरह आए थे, उसी तरह तुफान के तरह चले जाएंगे, पहला रहली हम लोगों ने पट्टा में किया, दूसरा बॉम्बे में किया, और तीसरा आज जो है, दिल्ली में हो रहा है, और मैं बता दू, देश के कोने कोने में, जहां भी हम लोग जा रहे हैं, वहाँ जनता का साथ आर्शिरवाद मिल रहा है, आज हम सब लोग एक जुट हुएं, देश के लोकतंत्र, देश के सन्विधान, देश के भाईचारा को बचाने के लिए, जिस हसाब से देश में बा काम किया जा रहा है, भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है, नफरत की राजिती की जा रही है, उसलिए हम सब नेता, आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए हैं, और आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं, और हम लोग सब लोग चाहते हैं, कि इस लड़ाई में आपका सा शिर्वाद मिले और आपका प्यार मिले जो लोग नारा लगाते हैं अपकी बार चार सो पार उनका मुँ है कुछ भी बोलेंगे लेकिन एक बात ते हैं जनता ही मालिक है आप मालिक हैं और आपको तैक करना है कि देश के साशन में कौन बैठ रेगा काम करेगा आज यहां डिली की जनता से पूछना चाहते हैं वो लोग नारा लगा रहे हैं तार्गेट शिक्स कर रहे हैं अपनी बार चार सो पार ऐसा लग रहा है कि पहले से ही इवियम सेटिंग हो चुका है कि आप लोग यह लोग जो नारा लगा रहे हैं क्या वो सच होगा या वो सत्था से बेदखल करिएगा हाथ उठाके बताएए इनको सत्था से बाहर करना है कि नहीं करना आज हम सब लोग देख रहे हैं कि देश में आगोशित एमर्जन्सी लागू हो चुकी है देश में सत्ता में जो लोग बैटे हैं ताना शार रवया अपनाने का काम कर रहे है घमंदी हो गए हैं लोग और आज हम लोग किसी को गाली देने नहीं आ रहे लेकिन जो आँख से देख रहे हैं वो बताने आ रहे हैं जो मैसूस कर रहे हैं वो बताने आ हैं सत्ता में लोग जो बैठे हैं विपक्ष का धर्म बनता है कर्तव बनता है कि उनसे हम लोग सवाल करें आज मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर दुश्मन है तो बेरुजगारी है मेहंगाई है गरीबी है आज यहां लोग हैं नौजवान हैं नौजवानों से पूछना चाहते हैं बताओ कितने नौजवान यहां जो हैं मोधी जी ने कोई नोकरी नहीं दी सब कुछ जो है प्राइविटाइज कर दिया और हम लोगों ने बिहार में जब कॉंग्रेस लेफ्ट इंडिया अलाइंस की संकार थी 15 माहिने पांच लाख नोकरी हम लोगों ने देने का काम किया आज किसान तभा है यूव परिशान है लेकिन किसानों से मोधी जी को मिलने का समय नहीं है मोधी जी मिलते तो प्रियंका चोपरा से मिलेंगे किसानों से नहीं मिलेंगे अक्षे कुमार को इंट्रिव्यू देते हैं पिछले चुना में इस बार बिल्गेच को बुला करके इंट्रिव्यू देने का काम कर रहें लेकिन किसानों की समस्या कैसे हल होगी यह नहीं बता रहें किसानों से उन्होंने पिछले चुना में वादा किया था क क्र लिए उनका आई दुगणा करेंगे आँज्ञाने वपार मोदी जी ने तल्वार चलाने का काम किया है जो हमारे अदाता इसलिए आप सब लोग जब लोगं लोग जब अवाज उठाते है तब तब मोदीजी और उनकी जो सेल है पार्टी की उस add-2-2 very income tax लालू जी को तो कई बार सताया गया मेरे ऊपर बुकर्णा किया गया मेरी मापर मेरी बेहनों पर मेरे जीजाओं टा की तरह संबंदी थे सब केश मुकर्णा किया कई बिहार जए कई हमारे नेताओं पर छाप़ासी चल यह कई जगा इती का रेप चल रहा है आई टी का रेप चल रहा है लेकिन अम लोग घबनाने वाले लोग नहीं आज देश में जिस हिसाब से हेमंत सुरेंजी को और अर्विन के जिवाल को गिरफतार करने का काम इन बीजेपी के लोगों ने किया है तो उनको हम बता दे के इन लोग शेर हैं आप लोगों ने ताकत दिया है आपकी लड़ाई हम लोग लग लर रहे हैं कांच राज आप लोगसरे देखा ओगा जब जब कंज को किसी से तकलीफ होती थी दर लगता था तब तब जेल में लोगों को बंद कर दिया जाता था लेकिन जेल जाने से यहां कोई डरने वाला नहीं है कि तरहें लोगों को जेल भेजोगे लेकिन जब जनता जब जवाब देगी जब वोट कर चोट दिजीगा तो मोदी जी हाथ मलने का काम करेंगे सब्ता से बेदखल हो जाएंगे इसलिए यह अपनी ताकत को पहचानिएगा सब लोग चुनाओं के समय आप सब लोग बोल किजेगा वोट दीजेगा लोगों को भी वोट दिलाने का करम किजेगा बीजेपी के लोग जूट बोलने वाले ल के चश्मा दे देंगे और फिर बोलेंगे देखो हमने चश्मा दिया यह जूटी पाटी है इसलिए इन पर विश्वास मत कीजेगा मोजी जी कहते हैं कि उनका गैरेंटी मजबूत गैरेंटी है गैरेंटी की बात करते हैं हम बोलते हैं मोजी जी की गैरेंटी वैसे ही गैर तो जब तक चुनाओं है तब तक ही मोदी जी की गारंटी है बाकी कुछ नहीं दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंद्रा पंद्रा लाक रुपे का क्या हुआ यह जवाब नहीं देने वाले लेकिन हमेशा जो है प्रोपगेंडा चलाने का काम करते हैं और लोगों को भटकाने का काम करते हैं इसलिए आप सब लोगों को सौधान रहना पड़ेगा इनके जूट पे आप लोग विश्वास म आप कीजएगा और हम सब लोगों ने आज तस्वीर देखा आज तस्वीर क्या देखा कि आज महामेहिम राश्पती जी अड़्वानी जी को भाड़त रखने देकर के सम्मानित कर रही थी मोदी जी अड़्वानी जी के बगल में बैठे हुए है राश्पती खड़ा हो करक राश्र्पती को सब्मान में खड़ा भी नहीं हुए इससे पहले भी हम लोग ने तश्वीर देखी कि राश्र्पती पीछे पीछे चल रही है मोदी जी आगे आगे चल रहे हैं यह हम आप सब लोगों को बताना चाहते हैं कि इनका सन्विधान पर कोई विश्वास नहीं है यह लोग नाकपुरिया कानून को लागू करना चाहते हैं आरेसेस के अजंडे को लागू करना चाहते हैं इसलिए ज्यादा कुछ ना कहते हुए एक आंक्रा हम जरूर बताना चाहेंगे देश में इंटरनाशनल लेबर और्गराइजेशन ने सर्वे किया है उसमें आंक्र हैं कि आज देश में बेरोजगारों में से 83 फीसदी युवा हैं परहेलँ के युवां में बेरोजगारी लगबग 65 फीसदी है ग्रामीन छेतरों में सिर्फ objective इंग फर्तिशद युवां के पास ही काम है यानि भारत की आत्वा गाउं में 83 फीसदी युवा आज बेरोजग और मोधी जी इसके बार में कोई काम नहीं किया आप एक बार विश्वास कीजेगा अगर इंडिया सरकार की अलाज की सरकार बनती है तो नौजवानों को हम लोग नौकरी देने का काम करेंगे बेरोजगारी को दूर करेंगे और जाते जाते बहुत सारे नेताओं को बोलना है लेकिन एक अंत हम करेंगे एक गाने के साथ और आप लोगों ने गोविंदा का फिल्म का एक गाना सुना होगा कि तुम तो धोके बाज हो वादा करके बूल जाते हो रोज रोज मोरी जी तुम ऐसा करोगे जनत जो रूट गई तो हाथ मलोगे अरे तुम तो बो के बाज हो वादा करके भाग जाते हो तो आप सबलोग को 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 बहुत बहुत ढ़नेवांग आप सब लोगALL का शिवाथ मिले और हम सबी लोगों जो है आच मिसिटेजीवाल और हमारी बेहन कलपनाजी चेसाथ हम लोग मतबूती के साथ कड़े हैं और लडाइक राइए और जीते ये बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन बहुत बहुत धन्यवाद में कर दो कर दो कर दो